नासिक कुम्ब मेले के कारण भी दुनिया भर में पहचाना जाता है लेकिन इस शहर की एक और भी पहटान है और वो है यहां का प्रसिद्ध कपालेश्वर महादेव मंदिर जो कि गोदावरी तटपर बना है। वेदो चारण करते थे और पांचवा निंदा करता था। निंदा वाले मुख से शिव नाराज हो गए और उन्होंने उस मुख को भ्रमा जी के शरीर से अलग कर दिया। इस घटना के कारण शिव जी को भ्रमहत्या का पाप लगा। उस पाप से मुक्ती पाने के लिए शिव जी ब्रहमान में हर जगेह घुमें लेकिन उन्हें मुक्ती का उपाय नहीं मिला। एक समय जब वे सोमेश्वर में बैठे थे तब एक बचड़े द्वारा उन्हें इस पाप से मुक्ती का उपाय बताया गया। बचड़े के रूप में नंदी थे। वह शिव जी के साथ ग देव के गुरुभार बन गए इसलिए उन्होंने इस मंदिर में स्वयम के सामने बैठने से मना किया।